Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. इस पिंक ओलियंडर यानी गुलाबी कनेर को देखकर मन में ये ख्याल आता है कि हम इसको कैसे ग्रो करें, हमारे पास तो जगह ही नहीं है, क्या ये पॉट में भी ग्रो किया जा सकता है? तो इस पर ऑलरेडी हमने वीडियो शेयर की हुई है, कटिंग से इजीली आप इसका plant तैयार कर सकते हैं। लेकिन आज हम आपसे अपडेट शेयर करेंगे जो कि फरवरी में हमने इसको ग्रो बैग में शिफ्ट कर दिया था। तो अभी हमारे plant की कैसी फ्लावरिंग है, क्योंकि इस बार इसकी प्रूनिंग भी नहीं की थी, तो प्रूनिंग के बाद भी बहुत अच्छा रिजल्ट है। अप्रैल में ही फ्लावर्स मिल गए हैं। अगर उस समय इस plant की प्रूनिंग कर देते तो फिर फ्लावरिंग लेट हो जाती, लेकिन ज़रूरत नहीं थी, इसीलिए इससे पहले वाली वीडियो जो फरवरी में हमने आपसे शेयर की थी वो ज़रूर चेक कीजिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। फरवरी मार्च में आप plant को ठीक कर लीजिए तो आपको सीज़न में काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग मिलेगी। वैसे तो ये plant सर्दियों में भी कभी-कभी फ्लावर्स दे देता है, ज़मीन में लगा हो तो, तो ये देता ही रहता है फ्लावर्स, लेकिन अगर पॉट में लगाया हुआ हो तो थोड़े दिन के लिए जब बहुत ज़्यादा सर्दियाँ होती हैं जैसे कि जनवरी में, तो ये थोड़े दिन के लिए फ्लावर्स रोक देता है। और अगर कलियाँ आ भी रही हैं तो वो बहुत छोटे फूल उनमें से खिलते हैं। और ये जो पिंक ओलियंडर है या White Oleander है, कटिंग से ईजिली ग्रो हो जाता है और इसमें थोड़ा रेस्ट ले लेकर ये plant फ्लावर्स देता है। जैसे कि कभी-कभी हमारे व्यूअर्स के कमेंट्स आते हैं, हमारे plant पे फ्लावरिंग तो अच्छी हुई थी लेकिन अब बिल्कुल फूल नहीं आ रहे हैं। तो जब भी कोई plant फ्लावर्स दे रहा है उसके बाद वो थोड़े दिन रेस्ट करता है, चाहे वो बेला या मोगरा हो, चाहे वो गुलाब हो, चाहे वो कनेर हो। तो थोड़ा सा पेशेंस रखना आपको ज़रूरी है। तो plant थोड़ा सा रेस्ट करेगा क्योंकि अपनी सारी एनर्जी तो उसने फ्लावरिंग में वेस्ट कर दी है, तो अब वो दोबारा से एनर्जी को गेन करेगा, एनर्जी को इकट्ठा करेगा, तब दोबारा से वो फ्लावरिंग करेगा। आप White Oleander भी देख लीजिए, इसमें भी काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग है, जबकि इसकी भी हमने प्रूनिंग नहीं की थी। इसमें तब फलियां बन रही थी, यानी कि इसमें सीड पॉड आ रहे थे, तो काफ़ी सारे सीड्स भी उसके बन गए हैं। लेकिन कटिंग से ग्रो करना बहुत आसान होता है। तो अब जैसे जैसे गर्मियां हैं तो इसके जैसे फूल खिलते जाएंगे तो थोड़े से पुराने होने के बाद इस तरह से फूल सूख भी जाते हैं, लेकिन उसको लेकर परेशान नहीं होना है। नई नई कलियां बनती रहेंगी और जब सारी कलियां ख़त्म हो जाएंगी तब कुछ दिन रेस्ट करने के बाद दोबारा फ्लावरिंग होगी। तो ऐसे में आपको करना क्या है, जो ज़्यादा फ्लावरिंग करने वाले plants हैं, रुक रुक कर फ्लावर्स देते ही रहते हैं सीज़न में, गर्मियों में, बारिश के सीज़न में, तो उसमें आपको मिट्टी की गुड़ाई करके थोड़ा सा एक दो मुट्ठी खाद डाल देना है, चाहे वो वर्मी कंपोस्ट हो, चाहे वो गोबर की खाद हो। अब आप सोचेंगे कि गर्मियों में कैसे करें, तो गर्मियों में एक मुट्ठी, डेढ़ मुट्ठी या दो मुट्ठी के करीब खाद लेकर आप जड़ से थोड़ी दूर और गमले के किनारे किनारे आप डाल दीजिए और मिट्टी में उस-, उसको मिक्स कर दीजिए। रूट्स के बहुत पास नहीं रखना है, तो उससे क्या होगा, काम भी चल जाएगा और फ्लावरिंग भी हो जाएगी और अच्छा रिजल्ट भी मिल जाएगा। अगर आपको ऐसा खाद यूज़ नहीं करना है तो कुछ दिन पहले हमने लिक्विड फर्टिलाइज़र पर वीडियो शेयर की थी, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर चेक कीजिएगा, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो जो लिक्विड फर्टिलाइज़र होता है उसे plant पे गलत इफेक्ट नहीं पड़ेगा, वो भी आपके plant को टाइम टू टाइम एनर्जी देने के काम आएगा। जब plant को पोषण मिलेगा तो आपका plant फ्लावरिंग भी अच्छी करेगा और ये सभी plant के साथ है जो टाइम टू टाइम फ्लावर्स देते रहते हैं। अपराजिता को लेकर काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आते हैं कि फ्लावर्स आए थे लेकिन अब नहीं आ रहे हैं, तो थोड़ा सा plant को पैम्पर कीजिए, थोड़ा सा उसको ट्रीट दीजिए, थोड़ा सा उसको फर्टिलाइज़र दीजिए, आपका plant फिर से आपको अच्छी फ्लावरिंग देने लगेगा। और ज़्यादातर जो plants हैं उनका फ्लावरिंग सीज़न है ही समर और रेनी सीज़न, यानी गर्मियों में और बारिश के मौसम में ही फ्लावरिंग होती है। फिर डोरमेंट सीज़न आ जाता है, यानी सर्दियाँ शुरू हो जाती हैं और फिर उनकी ग्रोथ रुक जाती है। तो कोशिश कीजिए जो ग्रोइंग सीज़न है उसमें फर्टिलाइज़र का यूज़ कीजिए, बहुत ज़्यादा नहीं देना होता। हम भी अपने plants में कोई बार बार फर्टिलाइज़र यूज़ नहीं करते हैं, पानी का अच्छा ध्यान रखते हैं, धूप का अच्छा ध्यान रखते हैं, लेकिन टाइम टू टाइम थोड़ी सी ट्रीट देना ज़रूरी है। अगर आपको लग रहा है कि plant में थोड़ा सा ग्रोथ कम हो गई है, स्लो ग्रोथ हो गई है या उसमें अच्छी रौनक नहीं आ रही है, तो थोड़ा खाद पर भी ध्यान दीजिए। बाकी ओलिएंडर को यानी कनेर को कटिंग से ग्रो करने पर काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं कि कब इसकी कटिंग ग्रो करें। वैसे तो आप किसी भी मौसम में ग्रो कर सकते हैं, एक हार्डी कटिंग होती है, जब मौसम आता है अपने आप उसमें शूट्स आ जाती हैं, लेकिन रेनी सीज़न बेस्ट होता है। जून से आप इसकी कटिंग ग्रो कर सकते हैं, आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। चाहे पानी में पहले ग्रो कर लीजिए या डायरेक्ट मिट्टी में ग्रो कर सकते हैं। कोई क्वेरी हो तो ज़रूर पूछेगा। Thank you.